Hi friends, Pushpa 2 के कुछ रिव्यूज़ देखने को मिले हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। What sets Pushpa 2 apart और what Pushpa 2 के कुछ रिव्यूज़ है actually. Promising a bigger and bolder experience, Pushpa 2 The Rule delivers a perfect blend of action, drama and emotion in its 3 hours 20 minutes run time. By the way, आपको पता होगा ये मीडिया स्क्रीनिंग वगैरह हुआ था, उसके ये रिव्यूज़ है। उस दिन मैंने एक पर्सनल क्रिटिक का भी रिव्यू आपको बताया था, जिसका अल्लू अर्जुन जी ने भी I think repost किया था बाद में। हाईलाइट, और वो भी मैंने वीडियो बनाया by the way. Highlights include the much talk about Jathaar sequence, a gripping interval scene and heart pounding climax. Sukumar has carefully crafted the film to appeal to wide, wide audience, ensuring moments of intense action are balanced with heart, heartfelt family drama. By the way, Pushpa का एक पास्ट जो है उसको लेके भी थोड़ा सा इन लोगों ने इमोशनल किया है, ऐसा सुना है। Okay, this movie is unbelievable, specially since Pushpa part 1. If you are comparing part 1 and part 2, I will only say it was, हाँ मतलब वो डायलॉग दिया है उन्होंने, it was fire, this is wild fire. Despite, हाँ वो यार वो इन लोग इन लोगों ने सिर्फ क्योंकि कुछ जो है ना वो तेलुगु रिव्यूज़ है तो वो समझ नहीं आ रहा है कि तेलुगु में लिखा है उन लोगों ने। एनीवेज चलो छोड़ो यार, कुछ बातें ट्रांसलेशन भी नहीं समझ पा रहा हूँ मैं। पुष, PUSHPA 2 के रिपब्लिक की तरफ से भी आया हुआ एक रिव्यू देखने को मिला है। नेटिजन सेड एनिमल का बाप, if the if that is a compliment question mark, कुछ लोगों ने ये लिखा है। बट भाई एक बात तो समझ में आ रहा है मुझे कि Pushpa 2 के रिव्यूज़ काफ़ी अच्छे आए और बॉलीवुड की काफ़ी जली पड़ी है, तो जलने दो भाई, तो ये अच्छा लग रहा है देख के। एनीवेज, और जो उन्होंने 5 आउट ऑफ 5 रेटिंग वो भी मैंने बताया ये, और जो और इन्होंने भी फाइव, इन्होंने 4.5 दिया है, सो सॉरी। और, और एक जो रिव्यू मैंने पढ़ा था उन्होंने 4 रेटिंग दी है। तो रेटिंग वाइज अच्छे रिव्यूज़ आए और एडवांस बुकिंग के बारे में कुछ बोलने की ज़रूरत है क्या? तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ का world wide day one collection देखने को मिलने वाला है, सारे रिकॉर्ड टूटने वाले, 1500 करोड़ तो हंसते हंसते कर लेगी और इन लोगों की बहुत जलेगी। भले ये रिव्यूज़ कैसे भी दे, क्या घंटा फ़र्क पड़ने वाला है भाई। He is icon star, फाड़ देगा वो सब कुछ। और ये रोते रहेंगे भाई, ये पलक झपकते ही ये 1000 करोड़ पे कब निकल जाएगी तुम सोच भी नहीं सकते। 500 करोड़ में बनी है, 300 करोड़ अल्लू अर्जुन ने लिए और 1000 करोड़ का प्री रिलीज बिजनेस भी हो चुका है। मतलब ये मूवी ज़ीरो रुपीज़ भी कमाए तो प्रॉफिट में, सोचो ऑलरेडी इसका 80 करोड़ का वर्ल्ड वाइड एडवांस बुकिंग भी हो चुका है। Can't you can't even imagine कि रिव्यूज़ कैसे भी आए, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, घंटा लो, समझ समझ <laughs> समझ जाओ भाई, it's the feeling, जो फैक्ट है वो फैक्ट है, वो चीज़ें चेंज नहीं होने वाली। वीडियो को शेयर कर देना भाई, और ऊपर से रिव्यूज़ भी अच्छे आए, ये भी अच्छी बात है।